नमस्कार, Vindhya Times में आपका स्वागत है। विंध्य सहित Madhya Pradesh के अलग अलग हिस्सों से जो खबरें आ रही हैं, जिस तरह से मानसून सक्रिय हुआ है। पहले एक समस्या देखी गई थी कि Madhya Pradesh के अलग अलग हिस्सों में तो बारिश हो रही थी, लेकिन विंध्य इससे अछूता था। विंध्य में शुरुआती दौर में एक दो दिन की बारिश के बाद ऐसा लगा जैसे सूखे के हालात हैं, लेकिन अब विंध्य में ज़बरदस्त तरीके से मानसून सक्रिय हुआ है। रीवा, सीधी, सतना, शहडोल, उमरिया, अनूपपुर, सिंगरौली, तमाम जिलों से जो खबरें आ रही हैं, नर्मदा अपने उफान पर है, सोन नदी का जलस्तर बढ़ गया है, रीवा शहर से लगी हुई जो बीहर नदी है उसका जलस्तर बढ़ा है और निचले हिस्सों पर एक खतरा मंडरा रहा है बाढ़ का। 2016 का दौर रीवा की आवाम ने देखा है, रीवा जिले ने देखा है कि किस तरह से बाढ़ के हालात निर्मित हुए थे। 2016 में जब डैम के गेट खोले गए तो निचले स्तर पर भी ज़बरदस्त तबाही जैसी सिचुएशन थी और अब फिर से एक बार रीवा में ये खतरा बढ़ रहा है। विशेष रूप से जो नदी से सटे हुए इलाके हैं रीवा में, वहाँ पर खतरा बढ़ा है। वहीं जिले के अलग अलग ब्लॉक से भी तस्वीरें आनी शुरू हो गई हैं और वो तस्वीरें हैं जहां पर जल भराव की समस्या, कई जगह घर गिरने की भी खबरें आई हैं और साथ ही साथ आवागमन मुख्यालय से जिन गांवों का टूट रहा है वो एक बड़ी समस्या है। प्रशासन लगातार ये दावे करता रहा कि सड़क और पुल के निर्माण करा दिए जाएंगे, लेकिन परिस्थितियां जस की तस बनी हुई हैं। सिरमौर से एक गांव से जो पिछले दिनों तस्वीर आई थी जहां पर बच्चे भरे हुए नाले नदी को जब पार कर रहे थे तो आधे आधे मतलब वहां पर जिस तरह जो जल का भराव था या फिर कहा जाए कि नदी का जलस्तर बढ़ा था, उससे बहुत समस्याएं थी। अब ये रुक रुक कर जो बारिश हो रही है, इससे ग्रामीण क्षेत्र से लेकर शहरी क्षेत्र तक तमाम व्यवस्थाएं अब धीरे धीरे पोल खुलती हुई नजर आ रही है। रीवा नगर निगम की वो तस्वीर आपने देखी होगी पिछले दिनों की, रोड धंस गई थी, कई गाड़ियां फंस गई थी। उसके बाद अब बिछिया से लेकर जो घोघर का इलाका है जो नदी से लगा हुआ है, रिवर फ्रंट की बात हो रही थी, रिवर फ्रंट के क्या हालात होंगे अगर ऐसा ही मौसम अगले दो से तीन दिन तक बना रहा तो। बकिया डैम के गेट खोले गए हैं क्योंकि जल स्तर बढ़ चुका है। ऐसे ही देखा जाए तो सोन नदी भी अब धीरे धीरे कर जल स्तर वहां भी बढ़ रहा है। पिछले दिनों आपने देखा होगा कि सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हुआ था बरगी डैम का, जहां जब गेट खोले गए तो वो जो दृश्य था बड़ा भयावह था। यानी साफ है कि विंध्य से लेकर महाकौशल तक बारिश का दौर शुरू है। शहर में लगातार रुक रुक कर बारिश हो रही है और कई मोहल्लों से ये खबरें आ रही हैं कि जल भराव हो रहा है। धीरे धीरे नालियां जो इनकी सफाई के लिए लगातार लोग कह रहे थे, कई नाले साफ भी हुए थे, लेकिन उसके बाद भी पानी का बहाव अब तेज है। शहर में सबसे ज़्यादा जो प्रभावित इलाके हैं वो बिछिया क्षेत्र का निचला जो इलाका है, उसके बाद जो नदी से लगा हुआ इलाका है, वहाँ एक बड़ी समस्या है। लेकिन अभी फ़िलहाल इस तरह की कोई खबर नहीं है कि बहुत ज़्यादा कहीं पे दिक्कत हो रही है, लेकिन प्रशासनिक अमला लगातार लगा हुआ है। उसकी कोशिश है कि कहीं भी जलभराव ना हो पाए। हालांकि कई घरों तक पानी पहुंच चुका है और ये बारिश जिस तरह से हो रही है ये मूसलाधार बारिश नहीं है।
ये सीधे तौर पे मानसून जिस तरह से सक्रिय हुआ है, रुक रुक कर बारिश हो रही है और इस बारिश का किसानों को ज़बरदस्त फ़ायदा मिल रहा है, क्योंकि रीवा ज़िले में रीवा सतना इस बेल्ट में पिछले हफ्ते तक जो रिपोर्ट थी कि सबसे कम बारिश हुई है और उसका नुकसान किसानों को उठाना पड़ रहा था। लेकिन अब जब बारिश का दौर शुरू हुआ है, रुक रुक कर बारिश हो रही, उससे किसान तो राहत महसूस कर रहे हैं, लेकिन आम जन इस बात से भी चिंतित हैं कि कहीं बाढ़ जैसे हालात ना बन जाएं। पिछली बार 2016 जिस जिसने भी देखा है इस शहर में वो डरा हुआ है। उसे डर इस बात का है कि अगर 2016 जैसे हालात हुए तो रीवा का इस बार क्या होगा। वहीं कई वार्डों से ये खबरें आ रही हैं कि जलभराव हो रहा है, लेकिन बारिश का दौर बहुत तेज नहीं है, रुक रुक कर बारिश हो रही, या फिर ये कहा जाए कि ये वैसी बारिश है जिसकी ज़रूरत सबसे ज़्यादा किसान को होती है। किसान चाहते हैं कि रुक रुक कर बारिश हो ताकि खेती में कोई व्यवधान ना हो, फसल बर्बाद ना हो, वैसी ही बारिश है। लेकिन फिलहाल इस वक्त की बड़ी खबर, विंध्य और महाकौशल में मानसून जिस तरह से अंतिम पड़ाव में सक्रिय हुआ है, उससे किसानों को राहत मिल रही है। अलग अलग जगह से खबरें आ रही हैं, मंडला से लेकर जबलपुर का जो बेल्ट जहां पर नर्मदा अपने उफान पर है, वहीं सोन नदी का भी जलस्तर बढ़ रहा है, लेकिन अभी बाणसागर डैम नहीं भरा है, क्योंकि बाणसागर डैम जब भरेगा तब वहां के जब गेट खोले जाएंगे तब क्या स्थिति होगी, ये देखना महत्वपूर्ण होगा। बहुत बहुत धन्यवाद।